संत लुकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याई 23 पट संख्या 35 से 43 जनता खड़ी होकर यह सब देख रही थी नेता यह कहते हुए उनका उपहास करते थे इसने दूसरों को बचाया यदि यह ईश्वर का मसी और परंप्रिय है तो अपने को बचाए सैनिकों ने भी उनका उपहास किया वे पास आकर उन्हें खटी अंगूरी देते हुए बोले यदि तू यहूदियों का राजा है तो अपने को बचा इसा के उपर लिखा हुआ था यह यहूदियों का राजा है क्रूस पर चड़ाय हुए कुकर्मियों में एक इस प्रकार इसा के निंदा करता था तू मसी है ना तो अपने को और हमें भी बचा पर दूसरे ने उसे डाट कर कहा क्या तुझे इश्वर का डर नहीं है तू भी तो वही दंड भोग रहा है हमारा दंड नय संगत है क्योंकि हम अपनी करनी का फल भोग रहे है पर इन्होंने कोई अपराद नहीं किया तब उसने कहा इसा जब आप अपने राजी में आएंगे तो मुझे याद कीजिएगा उन्होंने उससे कहा मैं तुम से यह कहता हूँ तुम आज ही परलोक में मेरे साथ होंगे